हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का इंटरनेशनल फ्लाइटों की इस वक्त की एक नई खबर में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि South Korea की तरफ से आप सभी लोगों के लिए क्या ज़रूरी खबर सामने आ रही है। इसके अलावा हम लोग इस वीडियो में ये भी जानेंगे कि नोएडा का इंटरनेशनल एयरपोर्ट कब तक बनकर पूरे तरीके से तैयार हो जाएगा। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं और पहली बड़ी खबर की जानकारी ले लेते हैं जो कि यहाँ पर South Korea की तरफ से आ रही है। जी हाँ दोस्तों, South Korea की गवर्नमेंट ने यहाँ पर यह अनाउंसमेंट कर दिया है कि वो क्वारंटीन के नियम को Non Vaccinated Passengers के ऊपर से भी पूरे तरीके से ख़त्म कर देगी। ये क्वारंटीन का नियम कब से ख़त्म होगा इसके बारे में इन्होंने यहाँ पर ये जानकारी दी है कि 8 जून से जो भी फॉरेन ट्रैवलर्स South Korea में ट्रैवल करके आएंगे, भले ही उन लोगों ने वैक्सीन ना लगवा रखी हो तो भी उन लोगों का South Korea में आने के बाद किसी भी तरीके का क्वारंटीन नहीं किया जाएगा। लेकिन इतनी जानकारी ज़रूर बताई गई है कि जो भी पैसेंजर South Korea में ट्रैवल करके आएंगे तो उन सभी लोगों को अपने साथ बहत्तर घंटे के पहले पहले वाला पीसीआर का नेगेटिव रिपोर्ट लेकर ट्रैवल करना कंपलसरी होगा। तो दोस्तों ये एक बहुत अच्छी खबर है उन सभी लोगों के लिए जो लोग South Korea में ट्रैवल करके जाना चाहते हैं। पहले South Korea में Non Vaccinated Passengers का सात दिन का क्वारंटीन किया जाता था, लेकिन अब यहाँ पर South Korea की गवर्नमेंट 8 जून से अनवैक्सीनेटेड पैसेंजर्स के ऊपर से क्वारंटीन के नियम को पूरे तरीके से ख़त्म कर रही है। ये एक बहुत अच्छी खबर है उन सभी लोगों के लिए जिन लोगों ने अभी तक वैक्सीन नहीं लगवाई हुई है और ये लोग यदि South Korea में ट्रैवल करके जाना चाहते हैं तो बस आप सभी लोगों को बहत्तर घंटे पहले वाला पीसीआर का रिपोर्ट लेकर ट्रैवल करना होगा और South Korea में जाने के बाद आप लोगों का किसी भी तरीके का क्वारंटीन नहीं किया जाएगा। इसके साथ साथ दोस्तों एक और बड़ी खबर की जानकारी ले लेते हैं जो कि यूपी में बनने वाले एक नए एयरपोर्ट नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरफ से है। आपको बताते चले कि नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का पूरा जो कंस्ट्रक्शन का काम है वो टाटा प्रोजेक्ट संभाल रहा है, जिसको लेकर अब यहाँ पर यह जानकारी शेयर की गई है कि साल 2024 में नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पूरे तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा, जिसके बाद इस एयरपोर्ट से भी इंटरनेशनल फ्लाइटें ऑपरेट होनी चालू हो जाएंगी, जिससे कि नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से भी पैसेंजर्स काफ़ी बड़ी संख्या में ट्रैवल करना शुरू कर सकेंगे। तो दोस्तों ये तो जरूरी खबरें सामने आ रही थी आप सभी लोगों के लिए एयरपोर्ट और इसके अलावा South Korea की तरफ से, जिसकी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिली है। वीडियो यदि आप लोगों को अच्छी लगी हो, काम की लगी हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और एयरलाइंस ट्रैवलिंग से आने वाली और भी खबरों की यदि आप जानकारी लेना चाहते हैं तो चैनल को जरूर फॉलो करके रखें।